मंगलम भगवान विष्णु मंगलम गुरुध्वजम मंगलम पुंडरीकाक्षम मंगलाय तनोहरि। चलिए अब कन्यादान पूर्ण हुआ। अब आपके आगे के जो भी रस्में हैं पूरा कर ठीक छह बजे विदाई का मुहूर्त है, उसमें कन्या की विदाई कर दीजिए। पंडित जी ने भंवर की रस्म को पूरा करने के पश्चात मनोहर को निर्देश दिए। सुनीता की आंखें झरने की तरह बह रही थी। सोच रही थी, पापा अपने दिल पर पत्थर रखकर अपनी लारों को विदा करेंगे आज। अपने से एक पल को भी दूर न करने वाले पापा कैसे उसे विदेश भेजने के लिए तैयार हो गए। विदाई के समय भी वो बहुत रोई थी, पर पापा के चेहरे पर शिकन नहीं थी। उसे मालूम था उसके पापा बहुत स्ट्रांग हैं, सख्त हैं, उसके जाने के बाद बहुत रोएंगे। सामने मुस्कुराते हुए दिख रहे हैं ताकि उनकी लारों को दुख न हो। पर सुनीता को मालूम है उसके बिना उसके मम्मी पापा बिल्कुल अकेले हो जाएंगे। कौन करेगा उनकी देखभाल। सुनीता का दिल बैठा जा रहा था। एयरपोर्ट पर सुनीता अपने पति के साथ विदेश जाने को तैयार थी, लेकिन उसका मन बहुत भारी था, बहुत दुखी। क्यों न हो, पहली बार अपने मम्मी पापा को छोड़ रही थी। जाने कब आना हो। कोरोना के इस भय भरे माहौल में बहुत बुरे बुरे विचार उसके मन में आ रहे थे। उसने देखा पापा सुनी आंखों से एयरपोर्ट के डिस्प्ले बोर्ड को देख रहे थे। मम्मी उसे बहुत सारे निर्देश दे रही थी, पर उसका मन कहीं और था। जैसे ही यात्रियों के अंदर जाने की घोषणा हुई, उसने देखा पापा की आंखें डबडबा आई। उसका मुंह कलेजे को आ गया। जोर से पापा से लिपट कर फफक कर रो पड़ी। उसके पापा उसके कान में कह रहे थे, बेटा तेरा सुख ही मेरा सुख है, मेरी चिंता मत करना, खुश रहना। सुनीता की आंखों में यही प्रश्न था। कितने त्यागी और समर्पित होते हैं माँ बाप अपने संतानों के सुख समृद्धि के प्रति। कथा का मर्म, हर माँ बाप अपने संतान के सुख समृद्धि में ही अपने को सुखी महसूस करते हैं। संतानों को भी अपने माता पिता के प्रति कर्तव्य निर्वहन में कमी नहीं करनी चाहिए।